हलदवानी में इंटरनेशनल कराटे फेडरेशन की ओर से एक दिवसी कराटे प्रसिक्षिन और ब्लैक बेल्ट का एक्जाम आयोजित किया गया जिसमें कई यूवाव ने भाग भी लिया वही संबन में जानकारी देते हुए कराटे कोछ विरेंदर राथोर ने बताया कि उत् कराटे के एक्जाम में कई यूवाओं ने शांदार प्रसिक्षिन लेते हुए ब्लैक बेल्ट हासल की है जिनको कराटे के मास्टर के रूप में कैनेडा के मुख्यातिती के रूप में योगेंद्र चौहान ने प्रमार पत्र देकर सम्मानित किया हलवानी से दीपक अधिक कि stop that 2 कि condaidk कर सके और हम चाहते हैं कि हमारे sa ili चर्प और भी अजो पो इस जापरावान ब्लीव करें मेरा सपना यह कि हमारियों प्राम्नींस्ट्र सार है वह हमारेत ऑड़ावा देन के ळेैने की ब्लबक पक्रिक्तव करें इतनी सारी योजनाई राते हैं जिसकी खेलो इंडिया प्रोग्राम और हमारे बस यह है कि हमें इसमें बढ़ना है और उनका सपना पूरा करना है अब जैसे कि उत्राघंड में जो 38 अर्टिस्वा नाशनल गेम्स हो रहे हैं उसमें हम चाहते हैं कि हम पार्टिसपेट करें औ अब पहले जैसा नहीं आता है पढ़ेंगे लिखेंगे तबी नवाफ बनेंगे अब तो पढ़ेंगे लिखेंगे बनेंगे स्थार का नारा चला है तो हमारे जो बच्चे हैं खासका लड़िकियां आगे चलके बहुत अच्छा परमोस्त कर रही हैं अंतराश्टे लेवल पर राश्टे लेवल पर और अपने राज्जे का नाम नौसन कर रही हैं मैडल लेके आ रही है तो और से यहां पर आया हूं बच्चों को स्पेशली के लोगे इंडिया बढ़ेगा इंडिया जो प्रधानमंतरी जी का सपना उसके तहत बच्चों को टेडिंग के नए ने अगर सिखाने के लिए यहां पर आया हूं जैसे कि यहां के बच्चे आलरी कई नाशनल और इंटरनाशनल रास्टी अस्तर पर पर परफॉर्म करते रहते हैं और मैडल जीते रहते हैं उत्राखंड का नाम जो है हल्दवानी का नाम आगे बढ़ाते रहते हैं अभी कुछ जिन पहले कॉमन्वेल्थ में भी हमारा यहां का प्लेयर है चेतन भाट जिसने की इंडिया को रीपरजेंट किया था मैडल बीजीता था मैं इसी प्रदानमंत्री के सपने को साकार करने के लिए आगे बढ़ाने के लिए उड़ा सा उसमें अपना एक भाग्यदारी करने के के लिए और बच्चों को आगे नहीं टक्नीक कराटे की सिखाने के लिए आया